हम एक बार पहले रिवाइज कर लें पुराना। हमने इसको केसेस बना के स्टार्ट किया था। सबसे पहले हमने देखा था कि जो हमें रिडम्पशन करना होता है, जो शेयर्स होते हैं रिडम्पशन करने के लिए, तो सबसे पहले हमें रिडम्पशन करने से पहले कुछ हमें फंड को मैनेज करना होता है, जिसको हम कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व के नाम से कहते हैं। तो उसका पहले हमें एक कैलकुलेशन बिठाना होता है। तो उसका कैलकुलेशन कितना होता है कि जितना पार्ट हम रिडम्पशन कर रहे हैं उसका फेस वैल्यू और हम कितना पार्ट फ्रेश इशू कर रहे हैं। फ्रेश इशू में क्या देखोगे आप? फ्रेश इशू में आप देखोगे इक्विटी और प्रेफरेंस। क्या डिबेंचर को लेंगे हम फ्रेश इशू में? नहीं। तो अगर आपको पहले वो दे रखा है तो वो इशू वाला पार्ट और जितना रिजर्व है उन दोनों का इक्वल हंड्रेड परसेंट आपका फेस वैल्यू के बराबर होना चाहिए। अब जो आप कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व बनाओगे वो दो ही जगह से बना सकते हो। कहां से बना सकते हो? एक जनरल रिजर्व, फ्री रिजर्व से, एक ही जगह इनफैक्ट जनरल रिजर्व और फ्री रिजर्व। इस वाले पॉइंट में हमने यही देखा कि दस में था, फ्रेश इशू उतना किया, सीआरआर ये बना लिया। फिर एक और केस नंबर टू दिया, इसके अंदर मैंने क्या किया, जो हम फ्रेश इशू कर रहे थे वो प्रीमियम पे कर रहे थे, तो इस प्रीमियम का यूज कहीं भी नहीं होना था, बस एंट्री के अंदर रिफ्लेक्ट होना था। मैंने व्हाइट मार्कर से करके दिखा दिया आपको। इसके बाद आगे बढ़े हम, तो आगे हमने इशू भी प्रीमियम पे किया और रिडम्पशन पार पे ही रखा। तो जब इशू प्रीमियम पे किया तो ऐसे केस में हमें जो सीआरआर बनाना है वो सिर्फ फेस वैल्यू का ध्यान रखना है, यानी जैसे कि दस लाख है तो दस लाख के बराबर का ही हिसाब किताब बनाना था। प्रीमियम की एंट्री हम सबसे लास्ट में राइट ऑफ करने की करते हैं, जैसे कि मैंने जी are to security premium कर रखा है। इसके बाद हमने क्या देखा भैया, हमने रिडम्पशन तो प्रीमियम पे किया और फ्रेश इशू भी प्रीमियम पे किया। ऐसे सिचुएशन में हमें जितने पैसे प्रीमियम में पड़े थे उस प्रीमियम को हमने इस्तेमाल किया, सारा कुछ मैनेज करके। फिर एक आपके बुक का क्वेश्चन देखा, बुक के क्वेश्चंस के अंदर आपका पूरा पूरा डिटेल था, जिसके अंदर आपने ये भी सीखा कि आपने इन्वेस्टमेंट भी बेचा और इन्वेस्टमेंट को लॉस प्रॉफिट में बेचने के बाद जैसे भी था वो मैनेज करके आपने यहाँ पे किया। और आपने ना सिर्फ आपने इक्विटी शेयर्स इशू किए, बल्कि साथ के साथ आपने इसमें वाले क्वेश्चन में डिबेंचर भी इशू किए थे और इसकी ये पूरी एंट्री और एक बैलेंस शीट रफली आइडिया दिया कि भैया ऐसे बैलेंस शीट बनता है, तो ये बैलेंस शीट आपके सामने था। अब कुछ बच्चों का कहना है कि सर पुरानी बैलेंस शीट देखा नहीं देखा, हाँ देखा, उन सबको छोड़ते हैं। एक मैं बैलेंस शीट का रफली आपको आइडिया, एक फॉर्मेट तो क्लास में करा ही देता हूँ और पुरानी वाले भी डाल चुका हूँ, मैं इस पर टैग भी कर दूंगा, पुराने वाले को आपको देखना जरूर है वो, ठीक है ना। तो सर इसी क्वेश्चंस को हमने पुरानी बैलेंस शीट के हिसाब से रफली आइडिया दिया और ये आप सबको समझ में आ गया था, हाँ सर ये प्लस हुआ और ये माइनस हुआ। अब हम नई बैलेंस शीट का एक पहले फॉर्मेट थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर अगले क्वेश्चंस पे आ जाएंगे, ठीक है ना। एक नई बैलेंस शीट का एक फॉर्मेट समझ लेते हैं कि क्या है सर नई बैलेंस शीट का फॉर्मेट। सर नई बैलेंस शीट का फॉर्मेट और ये बनता कैसे है, बहुत सिंपल है ये, लेकिन आपको बस प्रैक्टिस होना चाहिए। याद करने से याद नहीं होता ये। कुछ बच्चे बोलते हैं इसे याद करना पड़ेगा, तो नहीं, याद करने से तो कभी भी याद नहीं होगा। बस देखो पहले था क्या, जनरली आप देखोगे तो हमारे पहले बैलेंस शीट का जो फॉर्मेट था कुछ इस तरीके का था, है ना। मैं पुरानी वाली बैलेंस शीट से कंपेयर कर रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। देखो कुछ ये बैलेंस शीट था आपका, और इस बैलेंस शीट में आपने इधर की साइड क्या लिखा था, लाइबिलिटी, और इधर की साइड क्या लिखा, एसेट्स, यही था। और ऊपर क्या लिखते थे हम, बैलेंस शीट, कुछ यही था। बस पहले क्या था कि हमें किसी चीज को सीक्वेंस में नहीं करना, जैसे कि हर चीज ना हमें सीक्वेंस में करना चाहिए। हर चीज का मतलब जैसे कि आप कोई भी काम करते हैं, हम चैप्टर भी पढ़ते हैं तो पहले ये पढ़ना है, फिर ये पढ़ना है, पढ़ना। लेकिन बैलेंस शीट में ऐसा नहीं था। पहले कैश आया आपने लिख दिया, फिक्स एसेट्स आया आपने लिख दिया, जहां जहां जो जो जगह मिला वो लिखते गए। जैसे कि मैंने कहा भैया शेयर कैपिटल, आपने लिखा झट से शेयर कैपिटल पांच लाख। मैंने कहा जनरल रिजर्व, मैंने कहा डिबेंचर, आपने झट से लिखा टेन परसेंट डिबेंचर दो लाख। मैंने कहा करंट लाइबिलिटी, आपने झट से करंट लाइबिलिटी लिखा एक लाख। मैंने कहा जनरल रिजर्व, ओहो जगह नहीं बचा, यहाँ लिख दिया मैंने दो लाख। इस तरीके से हमने इसका टोटल कर दिया पांच दो सात एक आठ और दो दस लाख। इसके बाद मैंने बोला कि डेटर, मैंने सबसे पहले डेटर लिख दिया टॉप पे एक लाख। फिर मैंने कहा अरे स्टॉक भी है, तो स्टॉक लिख दिया आपने छह लाख। मैंने कहा बिल्डिंग, आपने बिल्डिंग भी लिख दिया यहाँ पे दो लाख। मैंने कहा कैश, यहाँ पे कैश भी लिख दिया एक लाख। तो ये भी हो गया टोटल दस लाख। ये पुरानी हमारी बैलेंस शीट काम किया करते थे और इसमें कोई गलती नहीं है, कोई गलत नहीं किया करते थे। लेकिन ये छोटे मोटे बिजनेस में चल जाता है। लेकिन जितने बड़े लेवल पे आप काम करोगे ना, हर कुछ सिस्टमेटिक होता है। सिस्टमेटिक आप कई बार छोटे जगह से सामान लो, आप अमेज़न से सामान लो, तो उसका रिटर्न करने का एक प्रोसेस है। आप सामान लेते हो, पहले आप रिक्वेस्ट रेज करोगे, रिक्वेस्ट रेज करने के बाद आपका वो कैंसिल में जाएगा, कैंसिल के बाद आपके पास वेरिफिकेशन कॉल आएगा, वेरिफिकेशन के बाद फिर आएगा, और फिर आने के बाद दो से तीन दिनों बाद आपके पैसे रिटर्न आएंगे। लेकिन आप नॉर्मल घर के साइड वाले दुकान से लो, भैया ये पसंद नहीं आया ले लो, मेरे पैसे दे दो, वहां पे ये काम खत्म हो जाता है।
छोटे दुकानदार ऐसा क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि उनको इतना ज्यादा टेंशन नहीं है, लेकिन जब बल्क में काम हो जाता है तो हमें सिस्टम से नहीं चलेंगे तो भाई कंपनी नहीं चल सकती। तो ये छोटे व्यापारी करते थे, और छोटे व्यापारी जो होते हैं वो होते हैं हमारे सोल प्रोप्राइटर, जिसे हम एक एकल स्वामित्व भी बोलते हैं, सोल प्रोप्राइटरशिप। तो वो ऐसे कर दिया करते थे। अब यहाँ पे देखो मैं थोड़ा सा बताऊं कि बड़े बिजनेसमैन क्या कि पहले वो रखते हैं शेयर कैपिटल सिस्टम से, फिर रखते हैं वो जनरल रिजर्व, फिर रखते हैं लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, फिर रखते हैं करंट लाइबिलिटी। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ, शेयर कैपिटल के बाद ही क्या आ गया आपका डिबेंचर आ गया। तो ये थोड़ा सा जो सीरीज है सीक्वेंस वो गड़बड़ हो गई। ऐसे ही एसेट्स में पहले वो रखते हैं फिक्स एसेट्स, फिर रखते हैं वो इन्वेस्टमेंट, फिर रखते हैं वो करंट एसेट्स, ऐसा कुछ टारगेट होता है। और थोड़ा सा लॉ की डिमांड, और हमें क्योंकि ग्लोबलाइजेशन में जा रहे हैं तो ग्लोबलाइजेशन में जाने के बाद हमने क्या देखा कि ये वाला पार्ट को कुछ नहीं किया गया, बस यहां से उठा के उसको नीचे चिपका दिया गया एज इट इज, और कुछ भी नहीं किया गया, बस ये नई बैलेंस शीट बन गई और कुछ नहीं हुआ। रहना वही टोटल है, रहना वही चीज है। तो सबसे पहले आप दिमाग को क्लियर कर लो कि भैया पुरानी बैलेंस शीट और नई बैलेंस शीट में क्या है कि जो इस साइड पार्ट करते थे उसको उठा के कहाँ ले गया, नीचे, और सारे टोटल वोटल वैसे ही होना है। देखो अभी भी इसका टोटल यही दिख रहा है और इसका टोटल यही दिख रहा है, बस ये भी एसेट्स है और ये लाइबिलिटी एग्जैक्टली सेम मैं अभी बनाने वाला हूं। बस इसको क्या करने वाले हैं हम, सिस्टमेटिक तरीके से करने वाले हैं। ये वीडियो अपलोड होगी, हाँ बिल्कुल सारी वीडियो अपलोड होगी। जो बच्चे क्लास अभी नहीं ले पाएंगे तो ऑल टोटल सारी की सारी वीडियो अपलोड हो जाएगी। और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं मैं उन सभी को बोलना चाहूंगा आप पहले शेयर कैपिटल कर लीजिए फटाफट। आज की क्लास में ज्यादा लंबी नहीं लूंगा, बैलेंस शीट के साथ ही, मतलब कि ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं होंगे। तो अगली क्लास तक, आज है हमारा कौन सा डे, थर्सडे है, सैटरडे, सैटरडे के बाद आपके पास अच्छा खासा टाइम बच जाएगा, जल्दी जल्दी आप कर सकते हो। सर एक दो दिन अपडेट हो जाएगी सर, बताया नहीं। स, कल कल सभी बच्चों को सारी चीजें अपडेट होके मिल जाएगी, उसमें ऐसा नहीं है कि ये मिलने वाला है और ये नहीं मिलने वाला, ईच एंड एवरीथिंग अपडेट हो जाएगा कल, ठीक है। चलो तो ये आपकी क्या है सर, आ, नई बैलेंस शीट का फॉर्मेट है। तो अब नई बैलेंस शीट के फॉर्मेट में क्या बदलाव है आप देखना जस्ट, क्या बदलाव है सर। सबसे पहले तो हमारा एक कॉलम क्रिएट हो गया नोट का, जो कि मैंने यहाँ क्रिएट नहीं किया, पहले पुरानी में भी था नोट का सेक्शन, लेकिन आप लोगों ने देखा नहीं है वो। और इधर अमाउंट का कॉलम हो गया, और ऊपर लिखा जाएगा बैलेंस शीट, बैलेंस शीट। तो सर अगर आप ऊपर के साइड को चेक करो, यहाँ भी बैलेंस शीट है, यहाँ यहाँ तक तो कोई बदलाव नहीं है, नोट का कॉलम आ गया। यहाँ पे लिखा जाएगा आपका सबसे पहले जो है वो लिखा जाएगा आपका पर्टिकुलर लिख लेते हैं, जो डेटा होता है, और यहाँ पे वन नंबर लिखा जाएगा ऐसे रोमन में, ठीक है। और यहाँ लिख लेंगे हम two number, two number Roman में। तो ये लाइबिलिटी साइड मान लेंगे ये वाला हिस्सा, और नीचे वाला एसेट साइड। जैसे यहाँ पे ये वाला साइड लाइबिलिटी और यहाँ पे एसेट्स है। तो लाइबिलिटी साइड में हम पता है क्या लिखने वाले हैं, इक्विटी एंड लाइबिलिटी। नाम थोड़ा सा मॉडर्न कर दिया क्योंकि नई बैलेंस शीट है, इक्विटी एंड लाइबिलिटी, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा सर, एसेट। तो पहले देखो हमारे नाम बस ऊपर वाले का चेंज हो गया थोड़ा सा, बाकी सब कुछ वही है। अब अंदर के कंटेंट की बात करें तो वो थोड़ा सा सीक्वेंस में आ जाएगा। इसके अंदर वन नंबर काउंट होगा। यहाँ पे तीन आपके यहाँ पे टोटल अगर देखा जाए तो वन पॉइंट है जिसको हम बोलेंगे शेयर होल्डर, और ये आपके लिए बिल्कुल न्यू नहीं है। हाँ, जो साइंस वाले बच्चे हैं या आर्ट्स वाले बच्चे हैं उनके लिए तो बिल्कुल न्यू है, लेकिन कॉमर्स वाले बच्चों के लिए बिल्कुल न्यू नहीं है, ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो। शेयर होल्डर फंड, इसके अंदर आपको कुछ पार्टीशन चार पार्ट मिल जाते हैं, लेकिन जितने अभी काम आएंगे मैं वही लिखूंगा। जब फाइनल अकाउंट कराऊंगा तो पूरे पार्ट लिखूंगा और मैं वीडियो डाल दूंगा। ए पार्ट हमारा आएगा share capital and B part जो आएगा वो रिजर्व एंड सरप्लस। बस इतना ही काम आएगा, इसलिए मैं इसको इतना ही लिख रहा हूं, इससे ज्यादा मैं नहीं जा रहा लिखने इसको। दूसरा पॉइंट आ जाएगा हमारा नॉन करंट लाइबिलिटी, लाइबिलिटी, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या आने वाला है सर, ए पार्ट आपका लॉन्ग टर्म बोरोइंग। अब देखो आप ध्यान से देखो तो यहां पे भी शेयर कैपिटल है और यहां पे भी रिजर्व है, लेकिन यहां पहले ये लिखा फिर ये लिखा, कोई सीक्वेंस नहीं है। लेकिन यहां पे यही सिस्टम चलेगा। शेयर होल्डर फंड एक अच्छा सा हेडिंग बनाएंगे और उसके अंदर ये दोनों पार्ट को ए और बी करके लिखना है। ऐसा नहीं है कि पहले रिजर्व एंड सरप्लस लिख दो फिर शेयर कैपिटल लिख दो, वो भी गलत है। आपको ये पूरा का पूरा सीक्वेंस में ही लेके चलना होगा, पूरा का पूरा सीक्वेंस। वीडियो पॉज, अगर कोई एरर आ रही हो वीडियो में तो बता देना आप। एक स्टूडेंट कह रहा है कि सर वीडियो पॉज, बाकी स्टूडेंट भी बता देना कमेंट में जितने बच्चे लाइव हैं। अब इसके अंदर और भी पार्ट्स आते हैं, बहुत सारे पार्ट्स हैं, तो मैं उन पार्ट का यूज है ही नहीं एक्चुअल में मायने में देखा जाए तो मैं उसको लिख ही नहीं रहा, आपके लिए थोड़ा सा बर्डन मैं कम कर रहा हूँ, ठीक है।
जो पार्ट हमारे यूजेबल है, क्योंकि मैंने इतने सारे क्वेश्चंस किए हैं तो मुझे पता है कि बाकी का यूज नहीं होगा। बाकी हाँ, जब हम कौन सा चैप्टर स्टार्ट करेंगे सर, फाइनल अकाउंट, तो उसमें मैं सारे के सारे एक भी पॉइंट नहीं छोड़ूँगा। जैसे कुछ बच्चों को याद आ रहा होगा कि सर इसमें सी पार्ट भी था, जैसे शेयर वारंट था यहाँ पे, इसके बाद सर एक और दूसरा नंबर था मनी पेंडिंग ऑन एप्लीकेशन, तो वो सब चीजें छोड़ दी, यूज ही नहीं है आपके स्टूडेंट लाइफ में, यूज नहीं है। रियल लाइफ में तो होता है लेकिन स्टूडेंट लाइफ में यूज नहीं है। और जितना पार्ट का balance sheet मैं यहाँ बना रहा हूँ इतना ही यूज होने वाला है आपका आने वाले कुछ चैप्टर के अंदर, यानी बहुत सारे चैप्टर के अंदर। तो ये तो पता होना बहुत जरूरी है आपको। थर्ड नंबर पे आ जाएगा हमारा करंट लाइबिलिटी, ठीक है। अब इसके अंदर भी बहुत कम यूज होता है वैसे पार्ट, मैं लिख देता हूं ए पार्ट। चलिए सर, तो लाइबिलिटी साइड में मैं था, लाइबिलिटी साइड में करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी को लिखने जा रहे हैं। तो इसका जो बी पार्ट है ना हमारा सर, बी पार्ट क्या होगा सर, बी पार्ट आप वैसे तो बहुत सारी चीजें आती है इसमें, बट मैं सीधा लिख रहा हूं other current liability, other current liability लिख देंगे, और एक हुआ तो प्रोविजन आएगा, नहीं तो वो भी नहीं आएगा। सी पार्ट में हमारा एक आता है provision, short term provision, short term नहीं तो बहुत रेयर आएगा प्रोविजन, ठीक है। आगे चलते हैं सर, एसेट्स वाले के पार्ट की बात कर लेते हैं। एसेट्स में इसमें थोड़ा सा ना चेंज हुआ है लॉ के अंदर, थोड़ा चेंज होने की वजह से, वैसे तो बहुत पहले ही चेंज हो गया, लेकिन हाँ पिछले साल तक वाले बच्चों ने पढ़ लिया था शायद। क्या चेंज हुआ है इसके अंदर? इसके अंदर हमारा जो फर्स्ट पार्ट आएगा ना यहाँ पे, दैट इज फर्स्ट पार्ट का नेम होगा हमारा, किसी को याद है फर्स्ट पार्ट का नाम? प्रॉपर्टी। पहले सबसे पहले होगा नॉन करंट एसेट्स, वन होगा हमारा नॉन, नॉन करंट एसेट। अब नॉन करंट एसेट्स के अंदर पार्ट्स आ जाएँगे, दैट इज हम ए पार्ट रख लेते हैं, ये आएगा आपका property plant and equipment, property plant and equipment, that is इसको हम पीपीई भी बोल देते हैं, और ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन है। बी पार्ट आ जाता है हमारा टेंजिबल इंटेंजिबल एसेट्स, Sir property plant and equipment की अगर हम बात करें तो क्या क्या आता है सर इसके अंदर? इसके अंदर आपका नॉर्मली जनरली वो सारी चीजें आ जाती हैं, जैसे लाइक फॉर एग्जांपल कि आपका यहाँ पे आ, फिक्स एसेट्स में जितने बिल्डिंग हो गया, मशीनरी हो गया, फर्नीचर, वो सब कुछ आ जाएगा कि इसमें प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। जैसे हमारे पीछे वाले क्वेश्चंस को अगर ध्यान से देखो ना तो इसमें हमारे पास कुछ एसेट्स था, जैसे पीपीई तो वैसे मैंने लिख दिया क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट ही लिखा था, और जनरली अगर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट नहीं लिखा होता, जैसे लिखा होता बिल्डिंग मशीनरी, तो सभी इसी के अंदर आना होता, ठीक है ना। तो चलिए ये आ गया। इसके बाद सीधा हम आ जाते हैं सर, इन्वेस्टमेंट होता नहीं जनरली हमारे पार्ट में, हम भी सेकंड पार्ट लिख लेते हैं सीधा, क्या, current assets, current asset. Sir current assets में क्या लिखोगे? करंट एसेट्स के अंदर ए पार्ट होता है short term investment, B part होता है इन्वेंट्री, बी पार्ट है हमारा inventory. Sir non current liability में लॉन्ग टर्म प्रोविजन आता है। हाँ लॉन्ग टर्म प्रोविजन बिल्कुल आता है, लेकिन मैं अभी करंट लाइबिलिटी की, अच्छा मैंने करंट लाइबिलिटी नहीं लिखा है यहाँ, ओ, ओके ओके, एक यहाँ पार्ट मिसिंग हो गया, ये वाले पार्ट ना मैं लिखना चाह रहा था, एक सेकेंड, एक पार्ट मिसिंग हो गया, थर्ड पार्ट करंट लाइबिलिटी, ठीक है, क्योंकि हम्म, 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 इसको ए नाम देंगे और बी देंगे, ठीक है, और अदर के जगह पे चलो यही दो काम आने वाले हैं वैसे। इन्वेंट्री हो गया, इन्वेंट्री के बाद सी पार्ट आ जाता है हमारा ट्रेड पेबल, ट्रेड रिसीवेबल, और यहाँ पे भी एक सी पार्ट आता है। सी पार्ट इनफैक्ट क्या इससे पहले ही आ जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी से ट्रेड पेबल, बट हमारे पास जगह है नहीं, कोई बात नहीं, कर लेते हैं जगह, चलो थोड़ा सा जगह बना लेते हैं। ये लाइट जाने की वजह से सारा काम इधर उधर हो गया, थोड़े से नीचे शिफ्ट। इससे पहले हम ए पार्ट लिख लेते हैं, that is trade payable.
ट्रेड रिसीवेबल, और डी पार्ट आ जाएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, और ई पार्ट लिख लो अदर करंट एसेट, ठीक है ना। ये टोटल मिला के हमारा बैलेंस शीट है, और इस बैलेंस शीट के अंदर हम सिंपल सी बात है, यहाँ पे एक टोटल लगने वाला है हमारा और एक टोटल यहाँ लगने वाला है। ये वाला जो टोटल होगा वो किसका होगा बताओ? वो सारा का सारा लाइबिलिटी का, और ये वाला जो टोटल होगा वो किसका होगा? और ये दोनों साइड हमेशा आपको पता है कि लाइबिलिटी एसेट्स में इक्वल होना जरूरी है, दोनों साइड आपका इक्वल होना जरूरी है। क्लियर है सभी को यहाँ तक? सभी स्टूडेंट को यहाँ तक क्लियर है? तो जो हमारे पुराने वाले क्वेश्चन थे क्या हम उस फॉर्मेट को कर सकते हैं? पहले एक बार मैं फॉर्मेट पूरा रिवाइज करा दूं। सबसे पहले क्या होगा सर हमारा equity and liability. Equity and liability के अंदर क्या आएगा हमारा सर? आपका share holder fund. Share holder fund में दो बातें हैं, क्या क्या दो दो बातें हैं? Share capital. Sir share capital में क्या क्या आएगा? शेयर कैपिटल के लिए नोट डलता है, नोट नंबर वन। सर क्या क्या लिखोगे इसमें? प्रेफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर, बस। सर रिजर्व एंड सरप्लस में क्या आएगा? सर जनरल रिजर्व आएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा, कैपिटल रिजर्व आएगा, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व आ जाएगा, एनी काइंड ऑफ रिजर्व सब यहाँ पहुंच जाता है। सर लॉन्ग टर्म बोरिंग में क्या आएगा? इसका नोट नंबर होगा थ्री। लॉन्ग टर्म बोरिंग में डिबेंचर आ जाएगा, बैंक लोन आ जाएगा, दो चीजें आएंगे, मोटी मोटी बातें मैं बता रहा हूँ। इसके बाद सर ट्रेड पेबल में क्या आ जाएगा? इसका नोट नंबर चार, सर क्रेडिटर आ जाएगा और बिल्स पेबल। मैं बताता जा रहा हूं, आप बाद में लिखना चाहे, बाकी जो मैं वीडियो मैंने डाला है उसमें सब कुछ लिखा है, वो लिख लेंगे। इसके बाद अदर करंट लाइबिलिटी में क्या आ जाएगा सर? अदर करंट लाइबिलिटी में आ जाएगा हमारा आउटस्टैंडिंग रेंट आ जाएगा, आपका रेंट पेबल आ गया, एडवांस इनकम आ गया, जितने आपको लाइबिलिटी करंट लाइबिलिटी पता है ना क्रेडिटर को छोड़ के बाकी सब इसमें आ जाएगा। सर इसके अंदर क्या आ जाएगा? सिर्फ और सिर्फ एक आता है प्रोविजन फॉर टैक्स। ये नोट नंबर क्या हमें बनाना पड़ेगा? जी हाँ, आपको नोट बनाना पड़ेगा। जब एक से ज्यादा आइटम होगा तो उसके लिए नोट बनाना पड़ेगा, अभी देख लेंगे हम। सर इसके अंदर नोट नंबर इसका जाएगा कंटिन्यू में सेवन, सिक्स के बाद इसका नंबर आएगा seven. Property plant and equipment में क्या आ जाएगा सर? प्रॉपर्टी प्लांट में लैंड, बिल्डिंग, फर्नीचर, मशीनरी ये सभी आ जाएगा। किसके अंदर है सर? एसेट्स के अंदर एक सब हेड है नॉन करंट एसेट्स, उसके अंदर एक पार्ट अब बन जाता है कौन सा हमारा? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। इसका आ जाएगा नोट नंबर एट। क्या है sir? Intangible assets, goodwill, patent, copyright, formula, Luma, ये सारे के सारे किसके पार्ट है हमारे? इसके पार्ट आ गए। Short term investment, generally short term investment के अंदर नोट नंबर आठ, इसके अंदर nine. Sir short term investment में क्या आ जाता है सर? शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में आ जाता है हमारा, जनरली देखा जाए तो सारे के सारे हमारे मार्केट में जो शेयर बाजार में पैसे लगाते हैं सिक्योरिटी, वो आ जाता है हमारा, ठीक है।
Note number ten, inventory. Inventory में आपको पता है स्टॉक आना होता है, सिंपल सी बात है। वैसे तो बहुत सारे नाम होते हैं, स्पेयर पार्ट्स, लूज टूल्स, लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ स्टॉक ही आएगा, इससे ज्यादा पूछेगा ही नहीं एग्जामिनर। इसका ट्रेड रिसीवेबल में क्या आ जाएगा, नोट नंबर ग्यारह, सर डेटर आ जाएगा, बिल्स रिसीवेबल नथिंग, और कुछ भी नहीं आएगा। इसके बाद sir cash and cash equivalent में क्या आ जाएगा सर, बैंक और कैश, बस, और कुछ भी नहीं आएगा। सर अदर में क्या आ जाएगा, प्रीपेड एक्सपेंस आ जाएगा, इसके अलावा कुछ होता नहीं है जनरली, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे अंदर के आइटम मैंने बता दिए। ये पहले के बैलेंस शीट बना करते थे जो कि अनसिस्टमेटिक था, और अब वाले जितने भी बैलेंस शीट है वो सारे के सारे क्या है हमारे एक सिस्टमेटिक है, जो कि आपके सामने मैंने बता दिया। किसी को यहाँ तक कोई डाउट है तो बता दीजिए। एक बार न्यू वाले ऐप पे देखना ये चल रही है लाइव क्लास, नहीं चल रही। आप सभी के पास है ना लॉगिन? हाँ, ऑन प्ले करके देखना, मुझे तो लग रहा है कि प्ले नहीं हो रही है। क्लास इज लाइव दिखा तो रहा है, एक बार प्ले हो रही है इसमें देखना। हम्म, लाइव में जाओ ना, मिल जाएगा। वीडियो नहीं चल रही है, पॉज हो रहा है, और बीच में लाइट चली गई ना, सारा मामला वहाँ खराब हो गया। अब आ जाएगा देखो। हम्म, इमेज दिख रहा है या सिर्फ मेरे को तो वाइट वाइट दिख रहा है मेरे यहाँ पे। चल रही है ना, चलो। यहाँ पे राउंड राउंड घूमे जा रहा है। सभी के COURSE में है balance sheet वाला, मैं भी दिखा दूंगा आपको। फिर से घूम ही रहा है ना मेरे ख्याल, नहीं चल रहा ना, मुझे नहीं दिख रहा है यहाँ मेरे, मतलब नहीं वो रुका हुआ है, पॉज है मेरे ख्याल।
पता नहीं मेरे मेरे फोन में क्यों नहीं चल रहा है, शायद मेरे फोन में दिक्कत है। चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा, इस वाले क्वेश्चंस को करते हैं फिर से किससे, नए बैलेंस शीट से, ठीक है। लास्ट क्लास याद है आपको? बिल्कुल लास्ट क्लास याद है तो आप तो कर लोगे फटाफट से। चलो नई बैलेंस शीट बना ले, और नई बैलेंस शीट बना लेते हैं फटाफट से। देखो ये बना लिया हमने न्यू बैलेंस शीट, ये है हमारा न्यू बैलेंस शीट, एक ब्लैंक फॉर्मेट मैंने बना लिया मान लो, ये एक नई बैलेंस शीट बन गई। बस मुझे इसमें पुट करके दिखाना है। और सर इसमें जो चीजें यूजेबल है उसको यूज करेंगे, जो यूज के नहीं है उसको नहीं करेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले आ जाते हैं sir point number one. Sir point number one, point number one क्या है, शेयर कैपिटल। अब शेयर कैपिटल की बात करें तो इसके अंदर बहुत सारी चीजें माइनस प्लस हुई थी, याद है तो। फ्रेश इशू, जैसे कि मैं अब दिखाता जाता हूं, जैसे इसके अंदर क्या क्या हुआ था सर, इसके अंदर दो लाख रुपए आपने एड ऑन किए थे, दस प्लस दो तो कुछ प्लस हो रहा है। तो जब ऐसा सिचुएशन आ जाता है तो हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए नोट बना लेना चाहिए, नोट नंबर वन, और इसको लिखेंगे हम शेयर कैपिटल। और यहाँ पे इसको अच्छे से बनाना है आपको, मैंने आपको दिखाए थे आंसर, उस बच्चे ने क्या करा था, कोई फॉर्मेट ही नहीं बनाया, तभी मार्क्स नहीं मिले थे उसको पूरे क्वेश्चंस के। इसके अंदर क्या आता है, मेन मेन चीजें बता देता हूं। जैसे इसके अंदर अगर देखा जाए तो शेयर कैपिटल ये बन गया, एक बॉक्स टाइप का बनाना है आपने भी। तो सबसे पहले आ जाएगा हमारा ऑथराइज कैपिटल वगैरह आता है, लेकिन हमारे पास ऑथराइज वगैरह की डिटेल है नहीं, तो हम लिखेंगे पहले equity share capital, equity share, फिर हम लिखेंगे प्रेफरेंस शेयर। तो सर प्रेफरेंस शेयर थे कितने पहले से, पहले से हमारे पास पांच लाख थे, लेस कर दो यहां से रिडीम पांच लाख, बताना एग्जामिनर को कैसे हो गया, और ये जीरो बच गया, ठीक है। इसके बाद हमारा इक्विटी शेयर कितना था पहले से, पहले से दस लाख, इसमें ऐड कर दो फ्रेश इशू कितने, दो लाख, तो ये हो गए कितने, बारह लाख। अब ये टोटल कितने हो गए, बारह लाख। अब जाके यहाँ पे लिख के आओगे बारह लाख। समझ रहे हो कैसे करना है, ठीक है ना। यानी थोड़ा सा ये वाला काम इसमें बढ़ने वाला है हमारा। हाँ, नोट के ऊपर ज्यादा फोकस, क्योंकि वो तो ये बोलेगा नोट नंबर वन में बारह लाख है। अब रिजर्व एंड सरप्लस का भी नोट बनाना पड़ेगा sir. Sir reserve and surplus का पूरा नोट बनाना पड़ेगा, जी हाँ, क्योंकि इसके अंदर भी काफी सारा काम हुआ था, आपको याद हो तो।
है ना। तो इसमें काफी सारा काम हुआ था, तो इसलिए इसका भी नोट बना लेते हैं फटाफट से। इसका बन गया हमारा रिजर्व एंड सरप्लस, ये नोट नंबर टू। क्या क्या था रिजर्व एंड सरप्लस में याद करो। सबसे पहले तो हमारा था जो हमें गिवन था क्वेश्चन में, दैट इज मेरे पास तो है ही है। क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है, कैपिटल रिजर्व, इसका कुछ किया था क्या हमने? कुछ भी नहीं किया, एज इट इज एक लाख आ जाएगा। इसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम, इसमें बहुत काम किया था। फिर जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व, तो जनरल रिजर्व हमें ना इन साइड में लिखना है, ध्यान रखना, ये छोटी छोटी बातें हैं और आपको लगेगा सर हम तो डायरेक्ट लिख देंगे, लेकिन पेपर दिखाया आपको मार्क्स नहीं देगा वो, आपको डिटेलिंग में जाना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे जनरल रिजर्व अंदर क्यों लिखा, क्योंकि इसमें हम बहुत सारी चीजों को एडलेस भी कर रहे हैं। जनरल रिजर्व के बाद सरप्लस, इसको भी अंदर रख दो। कितने का सरप्लस है, दो लाख, तो टोटल कितने हो गए, तीन लाख हो गए। इसमें से हम माइनस कर देंगे और माइनस कर देंगे ट्रांसफर किसमें, सी आर आर, पूरे तीन लाख, तो ये तो बच गए हमारे जीरो, और न्यू आ गया हमारे पास क्या, सी आर आर आ गया कितने का, तीन लाख का। ऐसे ही सिक्योरिटी प्रीमियम का करना पड़ेगा हमें। Sir security premium, security premium पहले से देखो आपके पास कितने का पड़ा हुआ है सर, एक लाख का। पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का था, एक लाख का। क्या न्यू सिक्योरिटी प्रीमियम आया था हमारे पास? नहीं आया था, लेकिन राइट ऑफ करा था हमने शायद ना, पचास हजार राइट ऑफ किया था, तो यहाँ से लेस हो जाएगा राइट ऑफ पचास हजार, तो ये कितने बचे, पचास हजार, ठीक है। तो इसका टोटल कितना हो जाएगा, चार लाख पचास हजार। तो आप पुरानी बैलेंस शीट में देखोगे मैंने सीधा डायरेक्टली लिख दिया था, डायरेक्ट नहीं लिखा था मैंने, मैंने यहाँ पे कहा गया ये रहा, मैंने यहाँ पे अलग अलग लिखा था। देखो कैपिटल रिजर्व अलग लिखा, सिक्योरिटी प्रीमियम अलग लिखा, सीआरआर अलग लिख दिया, ये तीनों तीनों मैंने अलग अलग लिख दिया था। लेकिन लॉ ये कहता है कि भैया ऐसे नहीं चलेगा ना, इन्वेस्टर तो परेशान हो जाएंगे, इन्वेस्टर को सीधी सीधी बातें बताओ आप। तो इन्वेस्टर को मैं क्या बताऊंगा सीधी सीधी बातें कि भैया ये है चार लाख पचास हजार। अब इन्वेस्टर कहेगा कहाँ से आया चार लाख पचास हजार, बोलो देख लो नोट नंबर टू में कैसे कैसे हुआ। तो ये एक अकाउंटेंट के लिए, एक स्टूडेंट के लिए तो एक सरदर्द है एक तरीके से, ज्यादा काम बढ़ गया। लेकिन आप काम किसके लिए कर रहे हो? आप कर रहे हो पब्लिक के लिए काम कर रहे हो, ऑनर के लिए काम कर रहे हो, तो उनके लिए आसान काम हो गया ये। तो लॉ ये जो बनाया गया है ये अकाउंटेंट के लिए लॉ नहीं बनाया गया, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से उनको ईजी हो गया। उनको देखो कैसे पता चलेगा साढ़े चार लाख रुपए का रिजर्व एंड सरप्लस। अब वो सोचेगा यार कैसे आए, फटाफट देख लेगा भैया इसमें कैपिटल रिजर्व जुड़ा हुआ है, इसके अंदर जनरल रिजर्व वगैरह था, सीआरआर हमने क्रिएट कर दिया और सीआरआर यहाँ आ गया, तो क्लियर कट एकदम समझ में आएगा उसको, समझ रहे हो। तो ये करना जरूरी है। कुछ बच्चे सोचते हैं सर मैं यहीं कर दूं क्या, यहीं पे माइनस प्लस कर दूंगा तो आ ही जाएगा वो तो। कुछ बच्चे सोचते हैं ना यहीं पे कर देता हूँ सर, एक लाख और वो जीरो हो गया और प्लस तीन लाख और प्लस पचास हजार, तो आंसर तो वही आ रहा है। लेकिन फिर बात वही है ना कि मार्क्स आपको मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे गारंटी नहीं है।
कॉर्पोरेट अकाउंट में, ठीक है। चलिए सर आगे देखते हैं सर, आगे ये वाला पार्ट भी हो गया हमारा, देखो ये भी पार्ट कर लिया हमने, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी। करंट लाइबिलिटी, अब करंट लाइबिलिटी में क्लियरली नहीं है कि क्या है, तो अब आपने क्या करना है सर, करंट लाइबिलिटी में क्लियर नहीं है तो ये सब पॉइंट बेकार, सीधा करंट लाइबिलिटी लिखा और इसके आगे अमाउंट जाके लिख दिया आपने, कितने रुपए का था, दस लाख का, सीधा दस लाख लिख दिया, काम खत्म। देखो कोई डाउट यहां तक? तो ये टोटल कितना हो गया, बाईस चार अट्ठाईस, अट्ठाईस पचासी आया था पहले भी, तीस आया था, तो क्या भूल गए हम, बैंक ओवरड्राफ्ट लोन लिया था ना, भूल गए? हाँ तो लोन, तो non current liability borrowing note number three नहीं डालना क्योंकि ये हमें सीधा ही पता है, तो हम इसको हटा देंगे अब, क्योंकि जो सिंगल अमाउंट है आप डायरेक्ट डालिए। लॉन्ग टर्म बोरोइंग कितने का लोन लिया था हमने, तीन पचास का। अब इस तरीके से आप टोटल करेंगे तीन पचास, चार पचास, ये कितने हो गए हमारे आठ, बारह, बीस और दस, तीस लाख। ये जाके अब आपके परफेक्ट बैलेंस शीट बना है। सर इसके लिए अगर आपका मन करता है कि एक नोट बना के दिखा दो कि हमने लॉन्ग टर्म बोरोइंग लिया हुआ है, तो वो अब यहाँ एक क्वेश्चन रेज होता है सर, एक पॉइंट आता है सर ये जो लोन लिया था वो शॉर्ट टर्म था कि लॉन्ग टर्म था, क्योंकि क्वेश्चन में कहीं भी नहीं बोला, बस क्वेश्चन में बोला था कि बाय बैंक लोन। तो जब कभी भी बैंक लोन वर्ड आ जाए तो हमेशा याद रखना ये लॉन्ग टर्म ही होगा। अगर होता बाय बैंक ओवरड्राफ्ट तो फिर किसमें आ जाता है, ये शॉर्ट टर्म में आ जाता है, ठीक है ना। अब चलिए सर एसेट साइड को पूरा करते हैं। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट एक ही दे रखा है तो नोट देने की कोई जरूरत है नहीं यहाँ पे। अब ये नोट हमारे काम का नहीं, property plant and equipment directly डाल देंगे चौबीस लाख, इसमें कुछ माइनस प्लस तो हमने किया नहीं। स्टॉक, स्टॉक इन्वेंट्री में आ जाएगा सीधा सीधा, तो यानी अब ये वाला पार्ट आपको लिखने की जरूरत नहीं है नई बैलेंस शीट के अंदर, जितना हमें जानकारी है उतनी ही बैलेंस शीट के अंदर इनकॉर्पोरेट करेंगे, एक्स्ट्रा सारा फॉर्मेट नहीं लिखना आपने। अब इसके बाद क्या आ गया सर, स्टॉक आ गया, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी नहीं है हमारे पास, short, sorry short term investment नहीं है, हटाओ इसको, हटा दिया ये लो। अब इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, ये लो। अब यहाँ पे क्या है सर, इन्वेंट्री है, इन्वेंट्री कितने तक का दे रखा था, पांच लाख लिख देंगे इन्वेंट्री के सामने। इसका डेटर ट्रेड रिसीवेबल कितने, पचास हजार। इसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट बोला ही था कि पचास हजार बचाना है, ठीक है, तो छह चौबीस और तीस लाख। अब जाके ये हमारी कौन सी वाली बैलेंस शीट बन गई, नई वाली। जो इस क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट था ना कि प्रिपेयर आ बैलेंस शीट, तो एग्जामिनर ये वाली बैलेंस शीट मांग रहा था। और जो बच्चा सोचता है कि सर मैंने बैलेंस शीट तो बनाया लेकिन पुराने वाला बना दिया, नए वाला याद नहीं, तो कुछ तो मिलेगा, तो कोई नंबर नहीं मिलने वाला, इस बात का ध्यान रखना। चाहे क्वेश्चन में बोला हो चाहे ना बोला हो, तो उसके हिसाब से हमेशा, वैसे तो इसमें बोल दिया prepare a balance sheet in the form prescribe by companies act immediately after redemption. जो कंपनीज एक्ट ने फॉर्मेट आपको प्रिस्क्राइब करा हुआ है उसी फॉर्मेट में आपको क्या बनाना है, बैलेंस शीट। और कंपनीज एक्ट ने ये वाला फॉर्मेट प्रिस्क्राइब किया हुआ है, और कहां प्रिस्क्राइब किया हुआ है, शेड्यूल थ्री के अंदर, शेड्यूल थ्री के अंदर। अब देखो इसमें से मैंने काफी सारी चीजें हटा दी, जैसे कि करंट लाइबिलिटी में बहुत सारी चीजें थी तो नहीं लिखा। तो ये आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे नहीं आएगा। सर किस किस चैप्टर में ये आएगा बैलेंस शीट? जितने भी चैप्टर आपके हैं ना सिलेबस में सभी में बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, सभी में, एक चैप्टर नहीं। देखो आपका शेयर कैपिटल में बैलेंस शीट है, वहां मैंने स्केप करा के वीडियो डाल दिया, ठीक है। अब रिडम्पशन में आ गया, फिर बायबैक में भी आने वाला है, फिर बैलेंस शीट वाला तो अलग से चैप्टर है ही है। इसके बाद डिबेंचर में भी कहीं कहीं जगह पे बैलेंस शीट है, कहीं पे नहीं, उसमें थोड़ा है। फिर इसके बाद आपका अमेलगमेशन आएगा, रिकंस्ट्रक्शन आएगा, उसमें भी पूरा का पूरा हमारा बैलेंस शीट का काम रहेगा। तो मैक्सिमम 90% चैप्टर में बैलेंस शीट आना ही चाहिए। तो बच्चों को ना दो चीजें आनी बहुत जरूरी है पूरे कॉर्पोरेट अकाउंट को अच्छे से समझने के लिए। सर क्या क्या चीजें आना चाहिए? एक तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट आपको याद होना चाहिए, दूसरा आपके शेयर कैपिटल वाले जर्नल एंट्री बड़े अच्छे से आनी चाहिए ताकि आप उसको वहां पे इनकॉर्पोरेट कर पाओ। दो चीज जिन बच्चों को अच्छे से आ जाता है तो फिर वो कॉर्पोरेट अकाउंट के अंदर एंटर करेगा चैप्टर में, तो बड़े अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि मैं अगला टॉपिक भी कराऊंगा फिर बैलेंस शीट आ जाएगा। और जितनी चीजें हम लास्ट क्लास में सीख रहे थे उसके बाद आपको ये दिमाग में आएगा, ये छोटे छोटे जो कैलकुलेशन कर रहे थे ना, ये सब, ये सब तो आपका कैलकुलेशन तो होगा ही, लेकिन अगर आपको बैलेंस शीट ही नहीं आता तो ये कैलकुलेशन आपके लिए क्या बेकार है, आप कर ही नहीं पाओगे उस बैलेंस शीट को। आपने चलो जर्नल भी कर दिया, इसमें भी आपने देखे कितने जर्नल एंट्री कौन से आ गए, शेयर कैपिटल वाले उठ के आ गए, जैसे इशू करने पड़े शेयर, डिबेंचर करने पड़े, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ इस चैप्टर में, सभी चैप्टर में। इसलिए स्टूडेंट को कहा जाता है कि आपका जो यूनिट नंबर थ्री है ना, वो किसी भी चीज से लिंक नहीं है, वो बिल्कुल सेपरेट है, अलग है। बाकी unit number one, unit number two, unit number four, ये सब आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है। यूनिट नंबर फाइव पूरा थियोरेटिकल पार्ट है हमारा, ठीक है ना। थ्री और फाइव अलग अलग है और वन, टू एंड फोर यूनिट जो दे रखा है सब आपस में कनेक्टेड है, कोई भी नहीं बचेगा। और हैरानी की बात तो देखो आपको कैश फ्लो भी है, रेशो भी है, सब बहुत सब कुछ है आपको करना है इसमें अभी तो फिलहाल। तो फटाफट से देखिए बैलेंस शीट में किसी को कोई दिक्कत, बैलेंस शीट में किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत बताइए, बताइए बैलेंस शीट में। सर कॉर्पोरेट कॉस्ट एफओआई के डे टाइम रिपीट कर दो। कॉर्पोरेट का टीटीएस, कॉस्ट का भी टीटीएस, एफओआई रेगुलर। हाँ हाँ, जैसे कि मैंने देखो, अब देखो ये सारे नोट्स मेरे बेकार है, मैं पीछे आ जाऊं। अब देखो ये सारे नोट्स मैंने मिटा दिए, सिर्फ नोट दो ही डले, बाकी के आगे नोट डालने की कोई जरूरत नहीं है।
हाँ अगर कोई बीच में आ जाएगा तो तीसरा आ जाएगा। हमने पहले भले ही सीक्वेंस डाल दिया समझने के लिए, लेकिन बीच में कोई आ जाए तो ऐसे हो जाएगा। टाइमिंग आपका वैसे फाइव, साढ़े पाँच से सात मान लो, आ, इसका कॉर्पोरेट का कॉस्ट का तो सात से आठ अभी जो स्टार्ट होगा। एफ वाई का एक है आपका सात से आठ और मॉर्निंग में नाइन टू टेन। नोट, हाँ वन टू, अब मान लो ये नहीं है, अब ये आ जाता कुछ एसेट्स तो मैं इसको थ्री दे देता। अब ये नहीं है, शायद मेरे पास अदर करंट एसेट्स में कुछ दो से तीन पॉइंट, एक से ज्यादा पॉइंट आ जाए उसको नोट तो ही लिखना है नोट, अदरवाइज नोट नहीं लिखना, ठीक है। रिडेम्पशन की बैलेंस शीट वाली वीडियो कंटेंट में पहले ये देख लीजिए, ये सबको क्लियर है। एक बार पहले पुरानी बैलेंस शीट नोट करो, क्योंकि आगे मैं लेके जा नहीं रहा, बैलेंस शीट के बिना कैसे चलेंगे आगे हम। ये वाली नोट करो बैलेंस शीट, ये अभी नोट करो ये बैलेंस शीट। सभी जितने बच्चे लाइव है वो भी नोट करें।